उस पर आप लोग को करना क्या, सेंड कर देना है। सेंड करने के बाद थोड़ा सा आप लोग को वेट कर लेना है। तुरंत ही जो है एसबीआई की तरफ से मैसेज आ जाएगा, आप लोग को मैं दिखला देता हूँ। अगर दोस्तों आप लोग को जो है रिसेंटली एसबीआई का न्यू डेबिट कार्ड मिला है और उसे एक्टिवेट करने का प्रोसेस जो है आप लोगों को कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है या समझ में नहीं आ रहा है, और साथ ही साथ जो है बहुत लोगों को ये भी प्रॉब्लम आता है कि ई कॉमर्स वेबसाइट पे मतलब कि ऑनलाइन जो है वो डेबिट कार्ड को यूज नहीं कर पाते हैं पिन चेंज करने के बाद भी। तो इस वीडियो में आप लोगों के साथ जो है सारा प्रोसेस जो है शेयर करने वाला हूँ और मैं ट्राई करूँगा जितना ईजी से ईजी वे में हो वो मैं आप लोगों को दिखलाने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले तो आप लोगों को एक मैसेज करना है, वो मैसेज का नंबर है five six seven six seven six. ये नंबर को आपको टाइप कर लेना है अपने मोबाइल में। उसके बाद उसमें जो है मैसेज सेंड करना है और उसमें जो टाइप करना है आप लोगों को वो पिन टाइप करना है, पी आई एन, उसके बाद स्पेस, उसके बाद जो है चार डिजिट का जो है आपका डेबिट कार्ड का नंबर टाइप कर देना है। उसके बाद फिर से स्पेस देना है, उसके बाद चार डिजिट का जो है लास्ट वो आप लोग को अपना अकाउंट नंबर डाल देना है। उसके बाद आप लोग को ये जो है ये मैसेज को सेंड कर देना है। आप लोग को दोस्तों ये ध्यान रखना है कि आप लोग को जो है मोबाइल में बैलेंस होना चाहिए, क्योंकि ये दोस्तों ये अगर आप लोग अनलिमिटेड पैक डालते हैं उसमें जो ये मैसेज सेंड नहीं होगा। अगर आप लोगों के मोबाइल में जो है बैलेंस नहीं है तो एटलीस्ट जो है तीन रुपये चार्ज कटेंगे इसका। तो इसमें करना क्या आप लोगों को कोई भी छोटा सा जो है रिचार्ज डाल देना है, क्योंकि दोस्तों मेरे में भी सेम इशू आ रहा था। मैं जब सेंड करने का ट्राई कर रहा था तो मैंने जो है अनलिमिटेड पैक डाल रखा था, बट मेरे नंबर पे जो है कोई भी एक्स्ट्रा बैलेंस नहीं था। इस कारण से जो है ये इस नंबर पे जो है मैसेज नहीं जा पा रहा था। उसका जो है मैंने इस नंबर पे दस रुपये का रिचार्ज किया, तीन रुपये जो है चार्ज काटा गया, उसके बाद जाके जो है नंबर पे मैसेज सेंड हुआ। उसके अगले ही मिनट में आप लोगों के नंबर पे जो है एक मैसेज आ जाएगा जिसमें कि आप लोगों का करंट पिन जो है वो मिल जाएगा। पिन जो है अड़तालीस घंटे के लिए वैलिड रहता है। आप लोगों को करना क्या है कि उस पिन को लेके जाना है और अपने नज़दीकी कोई भी एटीएम जो है एसबीआई का, वहीं पे जाके आप लोग को जो है उस एटीएम के पिन को चेंज कर लेना है, जो पुराना वाला है नया डाल के। अगर आप लोग किसी और बैंक के एटीएम पे जाएंगे तो वो पिन चेंज नहीं कर पाओगे आप लोग, तो ध्यान रखना है फर्स्ट टाइम में जो है आप लोग को एसबीआई के ही एटीएम पे जाना होगा।
ई कॉमर्स फीचर को जो है दोस्तों अपने एटीएम पे एक्टिवेट करने के लिए आप लोग करना क्या है, सिंपली मैसेज में आ जाना है। इस नंबर पे दोस्तों आप लोग करना क्या है, टैप करना है और इस पर मैसेज सेंड करना है। मैसेज में आप लोग को क्या टाइप करना है मैं आप लोगों को बतलाता हूँ। सबसे पहले तो कैप्स को ऑन कर लेना है, मतलब कि कैपिटल में पूरा टाइप करना है। आप लोग को दोस्तों टाइप करना है S W O N space e commerce, इसका शॉर्टकट टाइप करना है ई कॉम। फिर से दोस्तों आप लोगों को करना क्या है, स्पेस देना है। तो उसके बाद आप लोगों को टाइप करना है दोस्तों अपने एटीएम का लास्ट फोर डिजिट नंबर, तो वो मैं टाइप कर देता हूँ।
तो किस तरीके का आप लोग को एटीएम नंबर आ जाएगा वो स्क्रीन पे दिखला देता हूँ। उसका लास्ट जो है चार डिजिट नंबर टाइप कर देना है। इसमें कुछ इस तरीके का फॉर्मेट होगा। ऊपर में नंबर मैंने आप लोगों को ऑलरेडी दिखला दिया है और नीचे का फॉर्मेट जो जो टाइप करना है उस पर आप लोग करना क्या, सेंड कर देना है। सेंड करने के बाद थोड़ा सा आप लोग को वेट कर लेना है। तुरंत ही जो है एसबीआई की तरफ से मैसेज आ जाएगा, आप लोगों को मैं दिखला देता हूँ। यहाँ पे क्लियरली देख लें, dear customer your request for switching on e commerce services on card for card, ये ये नंबर है, ये सक्सेसफुली एक्टिवेट हो चुका है। अब जो है दोस्तों मैं एटीएम कार्ड से जितना भी ऑनलाइन पेमेंट्स वगैरह है वो सारा कुछ कर सकता हूँ, वो एक्टिवेट हो चुका है। तो अभी आप लोगों ने दोस्तों देखा, बहुत ही सिंपल स्टेप्स को फॉलो करके आप लोग जो है एसबीआई का कोई भी डेबिट कार्ड को एक्टिवेट कर सकते हैं और साथ ही साथ जो है ई कॉमर्स वेबसाइट के लिए भी इनेबल कर सकते हैं। दोस्तों आज का वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कर दें। अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछने हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। अगर फ्यूचर में और भी वीडियोस देखना चाहते हैं इस तरीके के तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching, tech at home.